अर्जुन कपूर और नीना गुप्ता की फिल्म Sardar Ka Grandson का ट्रेलर हो चुका है रिलीज। कैसा रहा इसका ट्रेलर, आइए करते हैं बात। हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं Boogle Bollywood. दोस्तों, फिल्म Sardar Ka Grandson की बात करें तो और काफ़ी देर से लोगों को इंतजार था कि अर्जुन कपूर इस फिल्म को कब करेंगे रिलीज। फिल्म की रिलीज डेट तो हो गई है फाइनल, लेकिन इसका ट्रेलर भी हो चुका है रिलीज। फिल्म की अगर हम रिलीज डेट की बात करें तो 18 मई को ये नेटफ्लिक्स पे हो जाएगी रिलीज। और ट्रेलर की बात करें तो अर्जुन कपूर आजकल काफ़ी ज़्यादा एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं अपने कैरेक्टर्स के साथ। जी हाँ, संदीप और पिंकी फरार के बाद अर्जुन कपूर की अगली फिल्म है साल 2021 की और उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है इस फिल्म में। लोगों को उम्मीद रहती है कि अर्जुन कपूर जब भी स्क्रीन पे आएंगे कुछ नया जरूर लेके आएंगे और इस बार अर्जुन कपूर लोगों की उम्मीदों पे बिल्कुल खरे उतरे हैं और एक नए किरदार में आपको इस फिल्म में नजर आएंगे। फिल्म की अगर हम बात करें बैकबोन की तो नीना गुप्ता तो इस फिल्म में है ही, लेकिन जॉन अब्राहम भी आपको इस फिल्म में जरूर नजर आएंगे। फिल्म की कहानी की बात करें तो नीना गुप्ता, जिनका नाम है सरदार, उनकी इच्छा है कि वो अपने लाहौर वाले घर में ज़रूर जाएं और उनकी अगर हम जवानी की बात करें तो उसका किरदार निभाया है अदिति राव हैदरी और उनके हस्बैंड का किरदार निभाते हुए नजर आएंगे जॉन अब्राहम। अगर हम बात करें नीना गुप्ता की, जो सरदार का किरदार निभा रही हैं इस फिल्म में, उन्होंने अपने पोते को कहा है कि वो उनके लाहौर वाले घर उनको ज़रूर लेके जाएं, लेकिन क्या अर्जुन कपूर कामयाब होते हैं नीना गुप्ता को लाहौर लेके जाने के लिए या फिर नहीं, ये तो फिल्म के अंत में ही पता चलेगा। फिल्म में एक ट्विस्ट भी है कि अर्जुन कपूर जब नहीं लेके जा पाते नीना गुप्ता को पाकिस्तान, तब वो फैसला करते हैं कि अगर वो पाकिस्तान नहीं जा सकते तो उनके लाहौर वाले घर को इंडिया में तो वो ज़रूर लेके आएंगे। और यही देखना बाकी होगा इस फिल्म में कि क्या अर्जुन कपूर अपने मिशन में कामयाब होते हैं या फिर नहीं। फिल्म की अगर हम स्टार कास्ट की बात करें तो अर्जुन कपूर के ऑपोजिट आपको राकुल प्रीत सिंह, नीना गुप्ता, जॉन अब्राहम और अदिति राव हैदरी नजर आएंगी और सबकी स्क्रीन प्रेजेंस बहुत अच्छी है। फिल्म में और भी काफ़ी कलाकार हैं जिन्होंने काम किया है, लेकिन कंवलजीत सिंह जो एक सरदार का किरदार निभाते हुए नजर आएंगे, उनकी भी टाइमिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है इस ट्रेलर में। ओवरऑल फिल्म का कंसेप्ट कुछ नया है और देखना होगा कि अर्जुन कपूर इस मिशन में कामयाब होते हैं या फिर नहीं। फिल्म की अगर हम शूटिंग की बात करें तो लंदन और अमृतसर में इस फिल्म को शूट किया गया है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी लोकेशंस को एक्सप्लोर किया गया है। फिल्म की अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो काशवी नायर ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है और खुद जॉन ने इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है और इस फिल्म में आपको अर्जुन कपूर बहुत अच्छे रूप में नजर आएंगे। फिल्म की कहानी बहुत अच्छी है और बहुत ज़्यादा कॉमेडी और फैमिली ड्रामा देखने को मिल सकता है आपको इस फिल्म में। ओवरऑल ट्रेलर बहुत बढ़िया है और 18 मई को हमें इंतज़ार रहेगा इस फिल्म का। और आपकी क्या राय है Sardar Ka Grandson का ट्रेलर पे, आप अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा और बॉलीवुड के साथ यूं ही जुड़े रहने के लिए देखते रहिएगा हमारा चैनल जिसका नाम है Boogle Bollywood.